नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। छोटी सी हरी इलायची जो आपके किचन में रहती है, जो आपके खाने का स्वाद बढ़ाती है, आपको बहुत खुशबूदार एक चाय बनाते हैं और आप पीते हैं, बहुत अच्छी लगती है आपको। मुंह में रख लें तो इसकी खुशबू जो है वो सामने वाले को बहुत प्रभावित करती है कि ये छोटी इलायची जिसका उपाय करके आप बच्चे विवाह की अपनी समस्या को हल कर सकते हैं, माता-पिता भी अपने बच्चों के लिए विवाह की समस्या को हल कर सकते हैं, अपने धन की अर्निंग की समस्या को हल कर सकते हैं, अपनी नौकरी की समस्या को हल कर सकते हैं, अपने बिगड़े हुए रिश्तों को सुलझाने की समस्या को हल कर सकते हैं। <clears throat> ये उपाय आज का जो है वो विशेष तौर से माता-पिता के लिए, बच्चों के लिए, दोनों के लिए है। बच्चे वो जिनका विवाह रुका हुआ है, जिनका विवाह हो नहीं पा रहा है, विघ्न बाधाएँ आ रही हैं। रिश्ते जब बात चलती है तो शुरुआत में लगता है कि बात बन जाएगी, लेकिन जब धीरे धीरे बात आगे बढ़ती है तो फिर कई बार महसूस होता है कि नहीं, बात आगे नहीं बढ़ रही है और बात वहीं रुक गई है और बजाय बनने के पीछे बैक हो रही है, बिगड़ती जा रही है और ऐन वक्त पर कई बार कैंसिल भी हो जाती है। इसके लिए बच्चे बहुत सारे उपाय करते हैं, माता-पिता भी करते हैं, लेकिन फिर भी कई बार बात नहीं बन पाती। तो आज का उपाय जो है इसे ज़रूर आजमा के देखें, ज़रूर करें। बहुत आसान सा उपाय है। आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो मैं बच्चों से ये कहूँगी कि आप अपने छोटी सी इलायची, ये पांच इलायची जो हैं, इसको अपने पर्स में रखना शुरू कर लें। मैं बच्चों से, बेटे बेटी जो अनमेरिड हैं उनसे कहूँगी कि पांच इलायची अपने पर्स में रखना शुरू कर लें, शुक्रवार के दिन रख लें। आपके विवाह की समस्या ही नहीं सुलझेगी, आपके अर्निंग की, जॉब की, आपके पास धन के आगमन की समस्या भी आपकी सुलझ जाएगी इस पांच इलायची को पर्स में रखने से। शुक्रवार के दिन रखना और भगवान के आगे रख के हाथ जोड़ के नमस्कार करके फिर उसे पर्स में रख लेना। हमेशा रखे रहना। आप देखना आपके सारे काम जो नहीं बन रहे अब तक वो भी बनना शुरू हो जाएंगे। इसके आगे मैं आपको कहूँगी कि माता-पिता इस उपाय को अपने बच्चों के विवाह के लिए कैसे करें। जब भी आपको लगे कि बात बिगड़ रही है, नहीं बन रही, आगे नहीं बढ़ रही, तब आप क्या करिएगा, उन लोगों से जो लोग जिन लोगों से आपकी बात चल रही है रिश्ते की, बच्चों के विवाह की बात चल रही है, उन लोगों से एक बार ये उपाय करके ज़रूर मिलने चाहिए, या वो आ रहे हों तो उनके आने से पहले इस उपाय को कर लें।
और अगर बच्चे कोई आपस में मिल रहे हों, एक दूसरे के साथ मिलना जुलना उनका हो, तो वो भी इस उपाय को कर सकते हैं। आप क्या करिएगा, अपने पूजा घर में बैठ जाइएगा, तीन इलायची अपने हाथ में ले लीजिएगा। ये माता पिता को मैं वैसे कह रही हूँ कि <clears throat> तीन इलायची हाथ में लेकर मुट्ठी बंद करके ईश्वर के आगे बैठकर आपको तीन बार एक शब्द बोलना है। वो शब्द है श्रीम श्रीम श्रीम। ये तीन बार बोल लीजिएगा इस शब्द को। तीन बार बोलने के बाद आप इस इलायची को वहाँ से हाथ जोड़ के अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए कहकर खड़े हो जाइएगा और तीनों इलायची खा लीजिएगा। ये आप जब जा रहे हो उन लोगों से मिलने के लिए, उससे तुरंत पहले, जस्ट पहले इस काम को कर लेना और करके उस इलायची को लेना, खा और खा के इस इलायची को फिर अब उनसे मिलने जाना, आप उनसे बात करने जाना, या वो आ रहे हों तो उनके आने से पहले ये उपाय कर लेना, प्रयोग कर लेना। वो लोग आपकी बात, जब आप अपने मुंह से जो भी बातें निकालेंगे ना, आपके मुंह से वो निकली हुई बातें इतनी जादुई तरीके से सामने वालों को प्रभावित करेंगी, सामने वाले को इम्प्रेस करेंगी कि वो आपकी बात को टाल ही नहीं पाएंगे, आपकी बात को मना कर ही नहीं पाएंगे। वो जस्ट रिश्ते के लिए तैयार हो जाएंगे और रिश्ता पक्का करेंगे ही ज़रूर। ये एक काम माता पिता ज़रूर कर लें। और अगर बच्चे मिल रहे हों तो बच्चे भी इस उपाय को इस तरह से कर सकते हैं। आगे नेक्स्ट मैं एक काम और कहूँगी, हमारे बच्चों से कहूँगी उसके लिए कि बच्चे इस उपाय को कर लें। <clears throat> एक इलायची एक छोटे साफ कपड़े में, मैं कोई कपड़े का कलर नहीं बता रही हूँ आपको, सफ़ेद कपड़ा ले लेना आपकी इच्छा हो तो, और लाल कपड़ा चाहो तो आपकी लाल ले लेना, पीला ले लेना, लेकिन नीला काला मत लेना। लेकर आप रोज़ रात को अपने तकिए के नीचे एक इलायची वो रख कर आपको सोना होगा। ये बेटे बेटियां जो शादी की समस्या से परेशान हैं वो कर सकते हैं। वो एक इलायची अपने तकिए के नीचे रख के सोना। अगले दिन सुबह उठकर उस इलायची को आप किसी बाहरी व्यक्ति को, घर के बाहरी व्यक्ति को खाने के लिए दे देना। इस उपाय को आप लगातार 21 दिन करें और अगर इसको 21 दिन लगातार नहीं कर सकते तो शुक्रवार के शुक्रवार एक इलायची आप तकिए के नीचे रख के सो के और अगले दिन किसी बाहरी व्यक्ति को खाने के लिए दे देना। फिर इस शुक्रवार के शुक्रवार जो उपाय करो तो इसको लगातार करना। आ, मैं इसकी सीमा नहीं बांध रही हूँ। एक इलायची हर शुक्रवार को र, आ, रात को रख के सो जाना, अगले दिन इसको इलायची को किसी को खाने के लिए दे देना। ये इस काम को लंबे टाइम तक थोड़ा सा करना, माने महीना, डेढ़ महीना, दो महीने, आप देखेंगे कि आपके विवाह रिश्ते की बातें लगातार बच्चों के बनना शुरू हो जाएंगी। अगर कोई बाहरी व्यक्ति आपको ना मिले खाने के लिए, कि कोई नहीं लेता है इलायची आपसे खाने के लिए, तो एक रोटी में रख के गाय को खिला देना, बस वो आपके सबसे ज़्यादा अच्छी बात है। इसके साथ ही मैं आपको एक काम और कहूँगी कि लड़कियाँ गुरुवार को और लड़के शुक्रवार को आप क्या करिएगा कि दो हरी इलायची लीजिएगा, पांच टुकड़े गुड़ के लीजिएगा। शाम के वक्त, शाम के वक्त लड़कियां गुरुवार को, लड़के शुक्रवार को भगवान के मंदिर में जाइएगा। किसी भी भगवान के मंदिर में जाना, जाके और ये चीज़ें अर्पित कर देना। एक दीपक देसी घी का पास में जला देना और जलाने के बाद आप वहाँ विनती प्रार्थना करना अपने विवाह की। और विनती प्रार्थना करने के बाद इलायची दोनों और गुड़ के पांच टुकड़े जो आपने अर्पित किए हैं वहाँ पर, उनको उठा के दीपक भगवान के आगे जलता रहे, दोनों उठा के आप पानी में प्रवाहित कर देना। ये काम आप ज़रूर करना और करना है इसको शुक्ल पक्ष के गुरुवार को या शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को। आगे जैसे कि गुप्त नवरात्रि आ रहे हैं, पूरा सप्ताह ही बहुत नौ दिन तक दस दिन तक शुभ है, उसमें जो गुरुवार और शुक्रवार आए तब कर लेना। मैं एक बार का कह रही हूँ आपको इस उपाय को करने के लिए, एक ही बार कर लें, उपाय यही कहता है। लेकिन अगर आपकी श्रद्धा और भावना विश्वास बनता हो तो आप इसको आगे तीन गुरुवार या तीन शुक्रवार तक कर लें। इस उपाय को ज़रूर कर लें। इस उपाय को करते ही अच्छा, अगर आपको पानी प्रवाहित करने की कोई जगह ना मिले तो फिर वहीं भगवान के आगे उसको अर्पित किए देने रहना। बिल्कुल ही कोई उपाय ना करने से भगवान के आगे वो चीज़ रखी रहे तो भी कोई बुरी बात नहीं है। वो रखी रहे वहाँ पर, इलायची और गुड़ वहीं पड़ा रहे भगवान के आगे, आप हाथ जोड़ के विनती करके आ जाना। आपके तुरंत विवाह के योग बनेंगे, शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। दो तीन उपाय जो मैंने बताए हैं इसे ज़रूर करें और इसका लाभ लें। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इसी तरह के वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.